हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? बच्चों, हम लोग इस समय पढ़ रहे थे इलेवेंथ क्लास की chemistry और इलेवेंथ क्लास की chemistry में फर्स्ट चैप्टर हम लोग पढ़ रहे हैं some basic concept of chemistry. Some basic concept of chemistry में आपको अभी तक one to tenth video YouTube पर अपलोड कर दिया गया है। कुछ वीडियो लाइव क्लास और कुछ रिकॉर्डेड वीडियो है। आज हम लोग पार्ट इलेवेंथ पढ़ेंगे फर्स्ट चैप्टर का। तो पिछले क्लास में बच्चों मैंने आपको बताया एटॉमिक मास, एटॉमिक मास को मैंने डिफाइन किया, एवरेज एटॉमिक मास भी निकालना आपको सिखाया था और ये भी बताया था कि एवरेज एटॉमिक मास आपके एग्जाम में आईआईटी, जेईई और नीट में आते रहते हैं, तो आपको ये पता होना चाहिए एवरेज एटॉमिक मास बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो आज हम इस वीडियो में बच्चों एवरेज एटॉमिक मास के कुछ न्यूमेरिकल सॉल्व कराएँगे, फिर उसके आगे हम बढ़ेंगे। एटॉमिक वेट का यूनिट मैंने बताया था एएमयू आप यूज़ कर सकते हैं या ग्राम आप ग्राम में ले सकते हैं। ग्राम को फिर मैंने बताया था ग्राम एटॉमिक वेट भी बोला जाता है और ग्राम एटॉमिक वेट वो मोल के बराबर होता है। तो बच्चों आज हम लोग कंटिन्यू करेंगे। अभिशांत, Abhishwant Chaudhary, good morning, good morning. आप जल्दी से शेयर करिए, सारे लोग लाइव कनेक्ट हो जाइए, उसके बाद फिर मैं कंटिन्यू करता हूँ। बच्चों आज बहुत इंपॉर्टेंट क्लास है। आज का क्लास मान करके चलिए आपके एग्जाम में चाहे कंपटीशन हो, जेईई नीट या आपके स्कूल का एग्जाम है, बहुत इंपॉर्टेंट न्यूमेरिकल यहाँ से आते रहते हैं। तो आज का क्लास आप लास्ट तक हमारे साथ जुड़े रहिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। अभी मैं कंटिन्यू करता हूँ, सभी लोग जुड़ जाइए। देखिए मैं स्टार्ट करता हूँ। जैसे ये न्यूमेरिकल आपके सामने दिया गया है, boron has two isotope, boron 10 and boron 11, whose percentage abundance are 19.6% and 80.4% respectively. What is the average atomic mass of boron? तो बोरोन का एवरेज एटॉमिक मास क्या होगा? तो कल ही मैंने फार्मूला बताया था बच्चों, average atomic mass equal to M one X one plus M two X two divide by X one plus X two. अब ये एम वन क्या है एंड एम टू क्या है? तो M one and M two ये मास है, कोई भी आइसोटोप अगर है तो उसका कितना मास होगा, M one and M two है। X one and X two क्या है, percentage of that isotope in nature, मतलब उस आइसोटोप का नेचर में कितना परसेंट एग्जिस्टेंस है वो एक्स वन और एक्स टू है और एम वन मास है। तो अगर हम यहाँ देखें बच्चों तो बोरोन 10 बोरोन 11, तो यहाँ हो जाएगा एम वन एम वन इक्वल टू हो जाएगा टेन और एम टू इक्वल टू हो जाएगा eleven, X one equal to हो जाएगा नाइनटीन पॉइंट सिक्स and X two, and X two equal to, X two equal to बच्चों हो जाएगा एटीन पॉइंट फोर। ये गिवन है। तो अगर हम इसको बच्चों रखें इस फार्मूले में तो क्या होगा बताइए जल्दी से, कितने लोग इसको सॉल्व कर सकते हैं? देव मिश्रा नमस्ते, नमस्ते बाबू, कितने लोग इसको सॉल्व कर सकते हैं बताइए। एम वन रख दो टेन इंटू एक्स वन का वैल्यू कितना है nineteen point six plus M two कितना है बच्चों इलेवन, तो इलेवन रख दो इंटू एक्स टू का वैल्यू कितना होगा एट्टी पॉइंट फोर, डिवाइड कर दो X one plus X two, X one कितना है nineteen point six plus X two कितना एट्टी पॉइंट फोर, और जब इसको सॉल्व करोगे बच्चों तो आपका आंसर आ जाएगा वन, वन जीरो यानी ten point eight zero four A M U. A M U लिख दिया गया, इसका मतलब एक बोरोन एटम का मास होगा। ठीक है बच्चों, अगर एम यू लिखा गया इसका मतलब वन एटम का जो मास होगा एम यू बोला जाएगा। अगर ग्राम लिख दिया गया इसका मतलब वन से ज़्यादा एटम हो सकते हैं, तो ये ध्यान देना। अब ये हमारा निकल गया एवरेज एटॉमिक मास किसका, बोरोन का, कितना आ जाएगा ten point eight zero four. Second numerical देखिएगा बच्चों थोड़ा सा, अब यहाँ देखिए कैलकुलेशन में आप फंस सकते हो आप। देखिए सेकंड न्यूमेरिकल देखते हैं कितने लोग इसको सॉल्व कर पाएंगे, हो जाएगा कि नहीं। Eighteen point four right answer, eighteen point four नहीं एटीन पॉइंट एट बाबू, सॉल्व करो सही से, कैलकुलेटर आप यूज करिए उसको सॉल्व करिए। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। अब बताओ ये न्यूमेरिकल कितने लोग ट्राई कर सकते हो, कितने लोग कर सकते हैं कमेंट में यस या नो। कह रहा है कार्बन अकर्स इन नेचर, कह रहा है कार्बन नेचर में पाया जा रहा है as a mixture of C twelve और सी थर्टीन। अगर कार्बन का आइसोटोप देखें तीन होता, लेकिन ये क्वेश्चन में दो ही कह रहा है कि C twelve and C thirteen के फॉर्म में पाया जा रहा है carbon. The average atomic mass of carbon is twelve point double zero one, इतना एवरेज एटॉमिक मास दे दिया है। कह रहा what is the percentage abundance of carbon, carbon का परसेंटेज एबंडेंस कितना होगा, किस कार्बन का, कार्बन ट्वेल्व का कितना परसेंट एग्जिस्ट करेगा इन्वायरमेंट में, ये क्वेश्चन है बच्चों। अब यहाँ देखिए क्वेश्चन थोड़ा सा घुमा दिया है, हो जाएगा, चलो ट्राई करो जल्दी से। अब यहाँ देखिए मैं फार्मूला आपको बता रहा हूँ, फार्मूला क्या है बच्चों बताइए। Average, average atomic weight equal to दो आइसोटोप है एम वन एम टू, तो फार्मूला यही तो है M one X one plus M two X two divide by X one plus X two, यही तो फार्मूला है। अच्छा ये बताओ बच्चों, अब यहाँ, यहाँ तो एम वन दिया है, एम वन कितना है बच्चों ट्वेल्व, एम टू कितना है थर्टीन, और एवरेज वेट भी दे दिया है twelve point two double zero one, लेकिन यहाँ X one and X two का वैल्यू नहीं दिया है। इसका मतलब बच्चों हमें X one and X two का वैल्यू मानना पड़ेगा। तो क्या करेंगे, let, let X percent, X percent abundance है किसका, abundance, abundance of C, C twelve, C twelve का मैं ले लेता हूँ, एबंडेंस कितना है बच्चों एक्स परसेंट है, सी ट्वेल्व का एबंडेंस कितना है एक्स परसेंट है। तो ये बताइए C thirteen abundance of, abundance of C thirteen कितना होगा, हंड्रेड माइनस एक्स हो जाएगा, हो जाएगा कि नहीं बताइए। जब भाई ये बताओ एक्स परसेंट है सी कार्बन सी ट्वेल्व का, तो हंड्रेड में से जब माइनस कर दोगे तो सी थर्टीन का भी हमें मिल जाएगा, क्योंकि टोटल हंड्रेड परसेंट ही तो होता है, तो माइनस करोगे। नमस्ते नमस्ते बाबू, चलो ठीक है आगे कंटिन्यू करते हैं। बताइए अब इसको अगर सॉल्व किया जाए तो हम फार्मूले में रखते हैं एवरेज एटॉमिक मास कितना दिया बच्चों twelve point double zero one equal to M one का वैल्यू कितना दे दिया है ट्वेल्व, और एक्स वन, एक्स वन को मान लिया गया है एक्स, एक्स वन को कितना मान लिया गया एक्स, एंड एक्स टू को मान लिया गया हंड्रेड माइनस एक्स, यही तो होगा। तो twelve into X plus, plus कर दो, फिर क्या करेंगे थर्टीन और एक्स टू के जगह पर एम टू क्या है थर्टीन है, और एक्स टू के जगह पर रखेंगे हंड्रेड माइनस एक्स, डिवाइड कर दो बच्चों। डिवाइड करोगे कितना से डिवाइड करोगे, X one plus X two और एक्स वन एक्स टू को ऐड करोगे हंड्रेड, यानी हंड्रेड से डिवाइड करना है क्योंकि टोटल हंड्रेड में तो निकलेगा परसेंटेज। तो अब अगर इसको सॉल्व करोगे तो ट्वेल्व पॉइंट डबल जीरो और ट्वेल्व एक्स और प्लस मल्टीप्लाई कर दोगे तो थर्टीन हंड्रेड और minus thirteen x divide by hundred, ऐसे सॉल्व किया। अब इसको यहाँ से आप निकाल सकते हो, इधर जाएगा मल्टीप्लाई हो जाएगा, मल्टीप्लाई करोगे तो यहाँ से आपको मल्टीप्लाई होगा, सॉल्व करोगे तो x का वैल्यू आपको मिलेगा बच्चों 98.9, यानी एबंडेंस आ गया, एबंडेंस of C twelve, C twelve का अबेंडेंस कितना परसेंट आ रहा है? 98.9%। तो 100 में से अगर इसको माइनस कर दोगे तो हमें मिल जाएगा, हमें अगर बताना हो सी थर्टीन का तो क्या करोगे, 100 माइनस 98.9 करोगे तो हमें एक्स कार्बन 13 का परसेंटेज मिल जाएगा। बताइए बच्चों, समझ में आया कि नहीं आया? कितने लोगों को समझ में आ गया? कमेंट करके जल्दी से बोलिए। 98.9% बाबू, कैलकुलेशन करना पड़ेगा। कैलकुलेशन है न्यूमेरिकल में, मेन कैलकुलेशन है। कैलकुलेशन अगर अच्छे से आप कर रहे हो उसका मतलब न्यूमेरिकल आसानी से डील कर ले जाओगे। अब बच्चों ये तो इंपॉर्टेंट, दोनों न्यूमेरिकल इंपॉर्टेंट थे, जेई और नीट में बार बार पूछे जाते हैं इस टाइप के न्यूमेरिकल। अगला कॉन्सेप्ट जो बच्चों मैं आपको बताने वाला हूं बहुत ही इंटरेस्टिंग और बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे पिछले क्लास में हम डिस्कस कर चुके थे, स्क्रीनशॉट लीजिए, नोट्स में आप इसको लिख लीजिएगा। नोट्स बहुत ही इफेक्टिव होना चाहिए। मैं पूरे चैप्टर का इतना अच्छे से लिख लिख करके आपका नोट्स बनवाऊंगा कि आपको यूट्यूब पर किसी भी यूट्यूबर का वीडियो आप देखोगे तो नोट्स हमारा ही प्रभावी आपको लगेगा। तो इसलिए आप सीरियस होकर के पूरा क्लास अटेंड करिए। आपको जेई और नीट और आपकी स्कूल लेवल का क्वेश्चन में कोई भी प्रॉब्लम होने वाला नहीं है। तो हम बच्चों आगे बढ़ते हैं। अगला कॉन्सेप्ट देखिए। देखिए जैसे पिछले क्लास में बच्चों मैंने आपको बताया था, क्या बताया था कि जो एटॉमिक वेट होता है, एटॉमिक वेट का दो यूनिट यूज करते हैं। पहला हम बोलते हैं AMU and second is हमने बोला था ग्राम। एएमयू एंड ग्राम दो यूनिट यूज करते हैं, किसका? एटॉमिक वेट का। तो एएमयू मतलब ये किसके लिए यूज किया जाता है बच्चों? ये यूज किया जाता है weight of, weight of one atom, weight of one atom. अगर वन एटम की वेट की बात किया जाए बच्चों तो हमेशा यूनिट हम एएमयू लिखेंगे। क्यों? क्योंकि भाई सबसे छोटा पार्टिकल्स एटम ही तो है। और गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग, सबसे जो स्मॉलेस्ट पार्टिकल्स है वो एटम ही तो है। अब एटम को वेट करना है तो यूनिट भी सबसे छोटा लेना पड़ेगा। तो एएमयू सबसे smallest unit, AMU means atomic mass unit. तो वेट ऑफ वन एटम अगर बात किया जाए तो एएमयू में मेजर करेंगे, एएमयू एटॉमिक मास यूनिट। अगर ग्राम की बात करेंगे बच्चों, इसका मतलब ये होगा ग्राम अगर देखा जाए तो ये इसे हम बोल सकते हैं ग्राम एटॉमिक वेट, ग्राम को ही ग्राम एटॉमिक वेट बोल सकते हैं। अब ये ग्राम एटॉमिक वेट को शॉर्टकट में बुक में ऐसे लिखा रहता है जी ए डब्ल्यू, ग्राम एटॉमिक वेट या ग्राम एटॉमिक मास भी बोलते हैं। तो आप कह सकते हो G A W gram atomic weight या gram atomic G A M gram atomic mass. अब ये ग्राम एटॉमिक मास मतलब ये कह सकते हो बच्चों, ये क्या है? ये वेट है। ग्राम अगर लिखा जाए तो क्या है? वेट है। Weight of one mole, one mole atom. One mole atom का जो वेट होगा बच्चों उसको हम लिखते हैं ग्राम में। किसमें लिखते हैं? ग्राम में। Good morning sir, good morning K M sir, K M sir भी आ गए हैं लाइव में। Good morning. Weight of, weight of one mole atom की अगर हम बात करेंगे ग्राम में और वेट ऑफ वन एटम की बात करेंगे तो ए यू, ए एम यू में। ठीक है बच्चों, इसका मतलब ये हुआ, हम इसी को तो लिख सकते हैं वेट ऑफ वन मोल मतलब six point zero two two into ten to the power twenty three atom. अगर six point zero two two into ten to power twenty three atom का अगर वेट देखेंगे बच्चों तो ग्राम में लिखा होता है। जो एटॉमिक वेट होगा वो ग्राम में अगर लिख दिया जाए एटॉमिक वेट तो वही हो जाएगा weight of six point zero two two into ten to power twenty three atom का वेट हो जाएगा। ठीक है बच्चों, अब ये बताओ ग्राम एटॉमिक वेट हो चाहे वन मोल हो, बात एक ही है, ग्राम एटॉमिक वेट मोल। तो मैं इसी कॉन्सेप्ट को आपको समझाने वाला हूं बच्चों, ग्राम एटॉमिक मास है क्या। तो नेक्स्ट हेडिंग लिखिएगा प्यारे बच्चों, ग्राम, ग्राम एटॉमिक, एटॉमिक मास या वेट। chemistry में वेट और मास सेम ही होता है। तो ग्राम एटॉमिक मास की अगर हम बात करें, या इसी को बच्चों बोला जाता है ग्राम एटम, इसी का दूसरा नाम और क्या बोल सकते हैं, ग्राम एटम। बहुत कंसेप्चुअल बातें चल रही है बच्चों, आपको समझ में नहीं आएगा अगर आप कंसंट्रेट नहीं होगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। चाहे आप ग्राम एटॉमिक मास बोलो चाहे ग्राम एटम, ग्राम के जस्ट बाद एटम लगाओ तो ग्राम एटम मतलब ग्राम एटॉमिक मास, बात एक ही है। अब देखो बच्चों समझिए ये क्या होता है। ग्राम एटॉमिक मास एक मास है जो ग्राम में रिप्रेजेंट किया जाता है। कितने का मास है, वन मोल एटम यानी six point zero two two into ten to power twenty three atom का मास है। तो आप कह सकते हैं it can be defined as, it can be defined as, defined as absolute, absolute mass, mass in gram, absolute mass in gram of six point zero two two into ten to the power twenty three atom, atoms of any element, किसी भी एलिमेंट का जो एटम होगा, एनी एलिमेंट्स। बात समझ में आया? मतलब ये it can be defined at absolute mass, absolute mass होता है इन ग्राम, ग्राम में जो मास होगा कितने का, six point zero two three into ten power twenty three atoms of any element. तो अब बहुत ही इंपॉर्टेंट फार्मूला बच्चों ये है, number of, number of gram atom आपसे निकालने के लिए पूछा जाएगा, नंबर ऑफ ग्राम एटम्स कैसे कैलकुलेट करोगे? तो number of gram atoms equal to बच्चों होता है weight of atom, weight of atom divide by atomic weight of atom, ये फार्मूला होगा। आप इस फार्मूले की मदद से number of gram atom calculate कर सकते हैं। बात समझ में आया बच्चों? एस या नो, इस फार्मूले को आप फॉलो करेंगे और ग्राम एटम को ही आगे हम लोग बोलेंगे। अब ये तो ओल्ड कॉन्सेप्ट चल रहा, gram atom, gram atomic mass, G A W, ये ओल्ड कॉन्सेप्ट है, लेकिन ओल्ड कॉन्सेप्ट पर भी न्यूमेरिकल आपके एग्जाम में आ जाता है। तो ग्राम एटम को बच्चों बोला जाता है मोल, बात एक ही है, चाहे मोल बोलो, चाहे ग्राम एटम बोलो, चाहे ग्राम एटॉमिक मास बोलो, बात एक ही है। बात समझ में आया बच्चों? अब देखो, जैसे mole equal to ninth class में आपने पढ़ा था weight divide by atomic weight, mole equal to आपने पढ़ा था weight divide by molecular weight, वैसे gram atom equal to weight divide by atomic weight. केवल नाम चेंज हो जाता है, बच्चे घबरा जाते हैं, बच्चों को मतलब डाउट होने लगता है यार ये कैसा मतलब है ग्राम एटम कैसा, तो आपको कॉन्सेप्ट आपका क्लियर होना चाहिए। बात समझ में आया? चलिए कुछ न्यूमेरिकल हम ट्राई करते हैं। न्यूमेरिकल बच्चों ये है, एक मैं न्यूमेरिकल दे रहा हूं, आप सॉल्व करके दिखाएंगे। Calculate, calculate the mass, calculate the mass of 2.5 gram atom, 2.5 gram atom, तुरंत ग्राम के बाद तुरंत एटम लग गया, मतलब ये मोल दिया है या ग्राम एटम या मोल, बात एक ही है। Gram atom of oxygen, of oxygen मतलब अगर ऑक्सीजन का 2.5 ग्राम एटम है तो कितना मास होगा, तो आपको पता है, इसको सॉल्व करेंगे आप, कैसे सॉल्व करेंगे देखिए, number of gram atom, number of gram atom equal to mass of atom divide by atomic Atomic mass of atom, atomic mass of atom. अच्छा ये बताओ, मास ही पूछ रहा है, ग्राम एटम दिया है तो रख दो 2.5 equal to mass of atom divide कर दो atomic mass, atomic mass of atom. बात समझ में आया बच्चों? एटॉमिक मास आपने कर दिया। अब बताइए कैसे इसको आप सॉल्व करोगे? कैलकुलेशन कर लो, कैलकुलेशन करोगे आंसर आपको मिल जाएगा। अब ऑक्सीजन यहाँ है, ये ध्यान देना, अगर ऑक्सीजन एटम होता तो हम एटॉमिक मास उसका रखते 16, लेकिन ऑक्सीजन केवल लिखा है तो ऑक्सीजन हमेशा O2 के फॉर्म में पाया जाता है, एक ऑक्सीजन कभी नहीं एग्जिस्ट करेगा, डायटॉमिक फॉर्म में ऑक्सीजन पाया जाता O2 के फॉर्म में। तो यहाँ एटॉमिक मास के जगह पर हम मॉलिक्यूलर मास यूज करेंगे, जस्ट डबल हो जाएगा। तो रख दो 2.5 equal to mass, mass of atom यानी oxygen, oxygen divide by molecular mass oxygen का, एक ऑक्सीजन का होगा 16, दो ऑक्सीजन है तो 32, तो 32, तो सॉल्व कर लो, mass of oxygen, oxygen equal to 2.5 into thirty two, तो सॉल्व करोगे कितना, सॉल्व करिए। देव मिश्रा 40 80, ये कैसे 40 80 कैसे आ रहा है, केवल 80 आएगा। हाँ सॉल्व करोगे तो 80 ग्राम, कितना ऑक्सीजन है, 80 ग्राम। ठीक है बच्चों, मिस-, मिश्रा जी समझ में आ रहा है कि नहीं, बताइए। चलिए चलिए आगे बढ़ते हैं, इसका स्क्रीनशॉट लेकर के आप नोट्स में इसको लिख लीजिएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं बच्चों। देखिए नेक्स्ट न्यूमेरिकल है, अगला न्यूमेरिकल बच्चों है calculate, calculate the number of gram atom, मतलब मोल। बात समझ में आ गया, मोल तो भी हमें आपको पढ़ाएँगे, ये ओल्ड कॉन्सेप्ट के अकॉर्डिंग बात हो रहा, मोल तो मैं आपको बताऊँगा, मोल कॉन्सेप्ट कल स्टार्ट कर देंगे। ग्राम एटम मीन्स आपको समझ में आया, gram atoms in following, gram atom in following, आपको जो फॉलोइंग मैं नीचे जो दे रहा हूं उसका नंबर ऑफ ग्राम एटम बताना है। फर्स्ट बच्चों दिया गया है आपको 2.3 gram of sodium, second is, second दिया है 24 gram of carbon atom, and third दिया हुआ है आपको बताना है 7 ग्राम ऑफ नाइट्रोजन एटम। इन तीनों में number of gram atom calculate करना है। बताइए कितने लोग कर पाएँगे, हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा? चलिए हम ट्राई कर रहे हैं। देखिए अब इसको हम लोग सॉल्व करते हैं। तो फर्स्ट का देखिए मास दिया है gram twenty two point three gram of sodium atom. अब देखिए यहाँ हमें निकालना है number of, number of gram atom, gram atom तो क्या करेंगे, mass divide by atomic mass, mass divide by atomic mass. तो मास कितना है, मास है 2.3, एटॉमिक मास कितना है, एटॉमिक मास हो जाएगा सोडियम का 23। तो सॉल्व करोगे तो आंसर आ जाएगा बच्चों कितना, 0.1। बात समझ में आया? 0.1, वेरी गुड। देव मिश्रा का सही है, हाँ सही, वेरी गुड वेरी गुड। अब सेकंड मैं सॉल्व कर लेता हूँ। सेकंड हमें निकालना है B, number of gram atom निकालना है, तो इक्वल टू क्या करेंगे, मास मतलब 24 और डिवाइड बाई कार्बन का एटॉमिक वेट कितना 12, तो हो जाएगा 2 ग्राम एटम, 2 ग्राम एटम हो जाएगा। अब सी देखिए हमें निकालना है 7 ग्राम में नंबर ऑफ ग्राम एटम, तो क्या करेंगे, 7 डिवाइड बाई नाइट्रोजन का होता है 14, तो इक्वल टू हो ग्राम एटम, या इसी को मोल हम आगे बोलेंगे, ठीक है। टेन नाइन्थ क्लास में आपने थोड़ा बहुत कॉन्सेप्ट ये पढ़ा होगा, अगर नहीं पढ़े हो तभी आपको समझ में आएगा, मैं पूरा डिटेल्स में बताने वाला हूँ। अब देखो बच्चों, इस कॉन्सेप्ट के अकॉर्डिंग न्यूमेरिकल यहाँ से आपके एग्जाम में आता रहता है। बात समझ में आया? अब एक न्यूमेरिकल और आपको मैं दे रहा हूँ, उसको आप ट्राई करके बताइए। जैसे इसमें अगला क्वेश्चन है calculate, calculate the number of gram atom. चलिए एक और सॉल्व करिए। इन फर्स्ट दिया है, मान लेते हैं 3 gram magnesium, 3 gram magnesium, 3 gram magnesium atom अगर है तो कितना नंबर ऑफ ग्राम एटम होगा? तो कैसे सॉल्व करोगे बताओ? इसको सॉल्व करने के लिए आपको क्या करना है, number of gram atom in 3 gram magnesium atom equal to mass कितना दिया है 3, और मैग्नीशियम का एटॉमिक मास 12 होता है, एटॉमिक नंबर जस्ट डबल कर दो 24 हो जाएगा ना। तो इसको सॉल्व करोगे तो 1 बाई एट ये हो गया ग्राम एटम। बात समझ में आया? इस टाइप का न्यूमेरिकल आप आसानी से लगा ले जाओगे, कोई दिक्कत? आगे बढ़ें देव मिश्रा। चलिए आगे हम लोग समझते हैं।
बच्चों अगला हेडिंग है method by determining, method by determining, by determining of atomic weight या एटॉमिक मास, एटॉमिक मास या एटॉमिक वेट। अब हम लोग कुछ मेथड पढ़ेंगे बच्चों। हाँ सही है देव मिश्रा, हम लोग कुछ मेथड पढ़ेंगे जिसके द्वारा हम लोग एटॉमिक मास को डिटरमाइन करेंगे और ये अलग-अलग फार्मूले के अकॉर्डिंग हम लोग एटॉमिक मास फाइंड कर सकते हैं। ठीक है बच्चों, तो अभी तो हमें केवल एटॉमिक मास को फाइंड करना सीखना है, एटॉमिक वेट कैसे आप कैलकुलेट करोगे यही सीखना है अलग-अलग फार्मूला यूज करके। तो फर्स्ट जो मेथड बच्चों यूज किया जाता है by Dulong, Dulong Petit, Petit rule, by Dulong Petit rule, Petit, Petit rule. ठीक है बच्चों, इस रूल के अकॉर्डिंग हमें पढ़ना है। अब ये सबसे पहले तो क्वेश्चन ये पूछा जाता है बच्चों कि ये किस मतलब किस टाइप के कंपाउंड पर ये वैलिड है। क्वेश्चन आ चुका है कई बार कंपटीशन में, तो आपको एक पॉइंट लिख लेना है, applicable only for, it is applicable, applicable only for solid, solid species. ये केवल सॉलिड स्पीसीज के लिए अप्लीकेबल है, ये आपको पता होना चाहिए। डायरेक्ट कंपटीशन में क्वेश्चन आता है ड्यूलॉन्ग पेटिट रूल किसमें, which of the following element follow Dulong Petit rule, तो आपको ये पता होना चाहिए, only applicable for solid species. लेकिन कुछ स्पीसीज नहीं फॉलो करते हैं भले ही सॉलिड हों, एक्सेप्शन, और एक्सेप्शन ही पूछा जाता है बच्चों, ये ध्यान देना। सारे सॉलिड का एटॉमिक वेट हम इस रूल के अकॉर्डिंग निकाल सकते हैं, बट ऐसे चार एलिमेंट हैं जिसका एटॉमिक वेट हम ड्यूलॉन्ग पेटिट रूल के द्वारा नहीं निकाल पाते हैं। वो कौन से चार एलिमेंट हैं आपको पता होना चाहिए बच्चों, beryllium, boron, carbon and silicon. ये चार एलिमेंट ऐसे हैं बच्चों सॉलिड स्टेट में पाए जाने के बावजूद भी इनका जो है एटॉमिक मास हम by Dulong Petit rule determine नहीं कर पाते हैं। ठीक है बच्चों, तो ये आपको पता होना चाहिए। अब इसको कैसे याद रखोगे, ट्रिक मैं आपको बता देता हूँ। ये ट्रिक आपको मैं बता देता हूँ जिसके मदद से आप इसको इन चारों एलिमेंट को आसानी से याद कर सकते हो। तो ट्रिक क्या है बच्चों, ऐसे समझिए, B E B, B B, B B, trick है बच्चों, बी बी कैसी, बस ऐसे याद रखो, बीबी कैसी मतलब बीबी कैसी, बीबी कैसी सॉलिड में है, फिर भी इसका एटॉमिक मास हम ड्यूलॉन्ग पेटिट रूल के द्वारा नहीं निकाल पाएँगे। तो आप इसको अगर याद किए हो, आप ऑप्शनल क्वेश्चन जे और नीट में जो आते हैं आसानी से सॉल्व कर ले जाओगे। समझ में आया आपको? ये मतलब थोड़ा सा इंफॉर्मेशन बेस्ड है, इसको याद रखना पड़ेगा। याद नहीं किए रहोगे तो आप क्वेश्चन सॉल्व नहीं कर पाओगे। आकाश ए के गुड मॉर्निंग, कहाँ थे अभी तक? चलो ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब क्या रूल है, क्या फार्मूला इसमें है, तो इन्होंने इस रूल के अकॉर्डिंग फर्स्ट फार्मूला ये है बच्चों, atomic weight, atomic weight into specific weight, specific वे, स्पेसिफिक हीट, और स्पेसिफिक हीट कैलोरी पर ग्राम में यूज करते हैं यूनिट, इक्वल टू होगा 6.4 अप्रोक्सीमेट, अप्रोक्सीमेट। ये मतलब एक्सपेरिमेंटली जो है ये मेजर किया गया कि अगर एटॉमिक वेट और स्पेसिफिक हीट को मल्टीप्लाई किया जाएगा किसी भी एलिमेंट का तो वो 6.4 आता है अप्रोक्सीमेट, मतलब एक्सपेरिमेंट के अकॉर्डिंग ये मेजर बताया गया। और अगर इसी को ऐसे बोला जाए एटॉमिक वेट, एटॉमिक वेट, और ये भी अप्रोक्सीमेट होना चाहिए, एग्जैक्ट एटॉमिक वेट नहीं मिलेगा, अप्रोक्सीमेट इक्वल टू हो जाएगा बच्चों, इधर आएगा तो 6.4 डिवाइड कर दो, स्पेसिफिक हीट इधर आ जाएगा, स्पेसिफिक हीट मतलब अगर आपको अप्रोक्सीमेट एटॉमिक वेट चाहिए तो आप क्या करेंगे, आप 6.4 डिवाइड बाई स्पेसिफिक हीट करेंगे तो आपको मिलेगा एटॉमिक वेट, और वो भी क्या मिलेगा, अप्रोक्सीमेट मिलेगा। अब क्या करोगे आप, सेकंड पॉइंट फॉलो करोगे, आपको बैलेंसी निकालना है, तो बैलेंसी इक्वल टू बच्चों होता है एटॉमिक वेट, एटॉमिक वेट कैसा एटॉमिक वेट, जो अप्रोक्सीमेट निकला है फर्स्ट वाले इक्वेशन से, अप्रोक्सीमेट एटॉमिक वेट डिवाइड कर दो किससे, equivalent weight, divide by equivalent weight, मतलब atomic weight divide by equivalent weight अगर करोगे बच्चों तो आ जाएगा बैलेंसी, क्या आ जाएगा, बैलेंसी आ जाएगा। और ये इक्वल टू मान लेते हैं एन, और ये हमेशा ये ध्यान देना है nearest, nearest whole number follow करे, नियरेस्ट होल नंबर में एन का वैल्यू होना चाहिए, ठीक है। अब देखिए थर्ड फार्मूला बच्चों आपको क्या फॉलो करना है, third atomic weight, atomic weight exact अगर निकालना है, एग्जैक्ट एटॉमिक वेट, तो क्या करोगे, equivalent weight, इक्विवेलेंट वेट इनटू कर दो किससे, इनटू वैलेंसी फैक्टर यानी वैलेंसी यानी एन। तो आपको ये सिस्टमेटिक वे में एक आर्डर से one two three step follow करके आप आसानी से किसी भी एलिमेंट का एटॉमिक मास कैलकुलेट कर सकते हो। ये ड्यूलाक पेटिक रूल है। इस रूल के अकॉर्डिंग आप किसी भी एलिमेंट का एटॉमिक मास आसानी से कैलकुलेट कर सकते हो। जैसे मैं एक न्यूमेरिकल दे रहा हूँ, आप लोग सॉल्व कर सकते हैं। देखिए बच्चों, एक मैं न्यूमेरिकल इस पर दे रहा हूँ, देखते हैं कितने लोग इसको कर पाएंगे। देखो न्यूमेरिकल बच्चों ये है, न्यूमेरिकल है specific, specific heat of the element, specific heat of the element was found, was found to be, found to be 0.11। Specific heat ये सब दिया रहेगा। कुछ बच्चे सोच रहे हैं स्पेसिफिक हीट क्या है, इक्विवेलेंट वेट क्या है, तो धीरे-धीरे आपको समझ में आएगा। अभी केवल आप एटॉमिक मास कैलकुलेट कैसे करोगे ये आपको पता होना चाहिए। आ-, आगे मैं एटॉमिक वेट के बाद इक्विवेलेंट वेट भी आपको बताऊंगा। फिर एक चैप्टर आएगा थर्मोडायनेमिक्स, वहाँ हीट के, इस स्पेसिफिक हीट भी आपको समझाऊंगा, तो आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। If, if equivalent, if equivalent of element, of element is 18.61, is 18.61, then, then calculate, then calculate atomic weight of element, then calculate atomic weight of element. Atomic weight of element आपको बताना होगा। फर्स्ट ऑप्शन इसने कहा रहा है, ये कह रहा है 18.61, सेकंड ऑप्शन दिया हुआ है 37 पॉइंट मान लेते हैं 23, एंड थर्ड ऑप्शन दे देते हैं 54.33, एंड फोर्थ ऑप्शन इज 55.83। ये है। अब इस क्वेश्चन को बच्चों अगर सॉल्व किया जाए तो देखिए, सबसे पहले एटॉमिक वेट अप्रोक्सीमेट निकालेंगे। इसको सॉल्व किया जाए बच्चों अगर, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, एटॉमिक वेट और अप्रोक्सीमेट पता करेंगे। अप्रोक्सीमेट इक्वल टू क्या होगा, 6.4 divide by specific heat, स्पेसिफिक हीट, यही तो फार्मूला आपने पढ़ा है। तो जब इसको रखोगे तो 6.4 स्पेसिफिक हीट क्वेश्चन में दिया है, कितना दिया है? 0.11, ये मिल गया। ये क्या मिल गया? अप्रोक्सीमेट एटॉमिक मास मिल गया। ठीक है, अब क्या करोगे? अब आप सेकंड अप्लाई कर दो, बैलेंसी निकाल लो। तो बैलेंसी आपको पता है approximate atomic mass, atomic weight या एटॉमिक मास कौन सा? Approximate divide by equivalent weight, equivalent weight. तो इक्यू एटॉमिक वेट अप्रोक्सीमेट कितना? 6.4, 0.11 और इक्विवेलेंट वेट दिया है कितना? 18.61 ये दिया है। तो अब इसको अगर सॉल्व करोगे बच्चों तो आ जाएगा बैलेंसी कितना? 3.2 के आसपास आएगा एन का वैल्यू बैलेंसी। तो हमने कहा कि नियरेस्ट होल नंबर लेना है, तो इसका मतलब इसको अप्रोक्सीमेट कर दो, कितना हो जाएगा? 3। अब आपको एक फार्मूला थर्ड बताया गया है, atomic weight exact, atomic weight exact equal to क्या होगा? इक्विवेलेंट वेट, इक्विवेलेंट वेट जो दिया है अभी डिटेल्स में आपको पढ़ना है, आगे कैसे निकालेंगे ये भी पता चलेगा। इंटू थ्री कर दो, इक्विवेलेंट वेट कितना? 18.61 इंटू थ्री, तो सॉल्व करोगे इसको बच्चों तो 55.83, दिस इज योर आंसर। और ये कौन सा ऑप्शन सही है बच्चों? ये सही है लास्ट ऑप्शन डी। तो इस टाइप के न्यूमेरिकल आपके एग्जाम में आते हैं, इसको आपको पता होना चाहिए। आप इसका स्क्रीनशॉट लीजिए और इसको अपने नोट्स में ऐड कर लीजिए। हम लोग बच्चों आगे, आगे बढ़ते हैं, सेकंड मेथड हम लोग फॉलो करते हैं। देखिए कैसे, सेकंड मेथड कौन सा है? सेकंड मेथड बच्चों है by ratio of, by ratio, ratio of CP and CB. CP and CB के रेशियो से भी हम निकाल सकते हैं। क्या निकाल सकते हैं? एटॉमिक मास किसी भी एलिमेंट का, किसी भी एटम का एटॉमिक मास हम निकाल सकते हैं। अब ये सीपी सीबी क्या है? ये है specific heat at constant pressure, ये है specific heat at constant volume. Specific heat क्या है हमें डिटेल्स में पढ़ना है आगे। आप ऐसे कह सकते हो स्पेसिफिक हीट का मतलब it is amount of heat It is amount of heat required to increase temperature by 1 degree Celsius. मतलब ऐसा अमाउंट ऑफ हीट जो रिक्वायर्ड हो टेम्परेचर इंक्रीज करने के लिए। कितना टेम्परेचर इंक्रीज करने के लिए? 1 डिग्री सेल्सियस। मतलब किसी भी स-, अगर क-, सिस्टम का हम 1 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर बढ़ाएँ तो उसके लिए जितना हीट देना पड़ता है उसी को बोलते हैं हीट, हीट स्पेसिफिक हीट। ठीक है बच्चों, तो चलो हम लोग आगे बढ़ते हैं। अच्छा, एक फार्मूला आपको और ध्यान देना है ऐसे randomly. Molecular weight equal to होता है, मॉलिक्यूलर वेट इक्वल टू होता है two into vapour density, two into vapour density. ये फार्मूला बच्चों आपको पता होना चाहिए, आगे आएगा तो मैं आपको बताऊंगा। मॉलिक्यूलर वेट अगर निकालना हो तो वेपर डेंसिटी दिया हो, 2 से मल्टीप्लाई कर दो, मॉलिक्यूलर वेट किसी भी मॉलिक्यूल का मिल जाता है। अब देखो ये by ratio of C P and C B, first point लिखिएगा, only, only for gaseous species. ये किसके लिए अप्लीकेबल है? Only for gaseous species. It is applicable only for gaseous species. Gaseous species के लिए ही अप्लीकेबल है। बाई रेशियो आप, हम लोग पढ़ रहे हैं बच्चों एटॉमिक मास को कैसे फाइंड करेंगे, तो सेकंड टॉपिक मैं बता रहा हूं by ratio of C P and C B. तो it is only applicable for gaseous species, ये केवल गैसियस स्पीसीज के लिए अप्लीकेबल है, और वो भी कैसा होना चाहिए? For homo, for homo atomic, homo atomic molecule के लिए अप्लीकेबल होता है। Homo atomic molecule, homo atomic molecule means जैसे एन टू हो गया, ओ टू हो गया, एच टू हो गया, ये सभी होमो एटॉमिक मॉलिक्यूल हैं। ठीक है बच्चों, होमो मतलब सेम सेम एटम जुड़ करके बने तो उसे होमो एटॉमिक बोलते हैं। क्या फार्मूला बच्चों यहाँ आपको अप्लाई करना है? Atomic weight equal to molecular weight of gas divide कर दो atomicity, atomicity, molecular weight of gas divide by atomicity. Atomicity क्या है? एटॉमिसिटी को आप डिटरमाइन कर सकते हैं, डिटरमाइन बाय गामा, गामा के द्वारा रिप-, आप डिटरमाइन कर सकते हैं। गामा क्या है? गामा इक्वल टू बच्चों होता है C P by C B. C P मतलब specific heat at constant pressure, C B मतलब specific heat at constant volume, और ये इक्वल टू होता है one plus, one plus two by F, one plus two by F होता है। और एफ क्या है? एफ है बच्चों degree of freedom, ये फिजिक्स में भी आपको पढ़ना है, डिग्री ऑफ फ्रीडम। फिजिक्स में आपको ये डिग्री ऑफ फ्रीडम वगैरह पढ़ना है। chemistry में कुछ पोर्शन जो है बच्चों आपको मैं बता रहा हूँ, सी पी सी बी आपको फिजिक्स में भी पढ़ना है, लेकिन chemistry में भी पढ़ना है थर्मोडायनेमिक्स में डिटेल्स में, तो वहाँ मैं डिटेल्स में थर्मोडायनेमिक्स में डिस्कस करूँगा। यहाँ केवल हमें एटॉमिक वेट का कैलकुलेशन करना है फार्मूले के हेल्प से, तो उसे मैं आपको बताऊँगा। अब अगर गामा पता चल जाए निकालना तो सी पी पाई सी बी कर दो तो हमें गामा पता चल जाएगा। एफ क्या है, डिग्री ऑफ फ्रीडम है। अब जैसे एफ के लिए अगर बात करें फॉर मोनो, अगर मोनो के लिए अगर एफ देखें, डाई हो चाहे ट्राई एटॉमिक, एटॉमिक गैस, चाहे मोनो एटॉमिक गैस हो, चाहे डाई एटॉमिक गैस हो, चाहे ट्राई एटॉमिक गैस हो, अगर मोनो होगा तो थ्री होगा गामा का वैल्यू, डाई होगा तो फोर होगा, ट्राई होगा तो फाइव होगा। ये आपको पता हो, मोनो के लिए दो, डाई के लिए फोर और ट्राई के लिए होगा बच्चों फाइव। बात समझ में आया? चलिए ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब आपको ये ध्यान देना है, जैसे गामा हमें निकालना है तो मोनो, मोनो के लिए अगर गामा निकालना है तो वन प्लस वन प्लस क्या करोगे, टू बाई थ्री कर दो, one plus two by three, one plus two by three, और जब इसको सॉल्व करोगे तो फाइव बाई थ्री और फाइव बाई थ्री यानी वन पॉइंट सिक्स सिक्स है। यानी गामा का वैल्यू अगर वन पॉइंट सिक्स सिक्स है, इसका मतलब ये हुआ बच्चों कि ये क्या है, मोनो एटॉमिक गैस है। मोनो एटॉमिक गैस मतलब हीलियम हो गया, नियॉन हो गया, आर्गन हो गया, ये मोनो एटॉमिक गैस होते हैं। तो उसके लिए गामा या गामा का वैल्यू क्या होगा, वन पॉइंट सिक्स सिक्स होगा। बात समझ में आया बच्चों? और डिग्री मोनो एटॉमिक के लिए डिग्री ऑफ फ्रीडम क्या होता है, थ्री होता है। और मोनोएटॉमिक के लिए डिग्री, डाई एटॉमिक के लिए डिग्री ऑफ फ्रीडम यानी एफ क्या होगा, फोर होगा। और ट्राई एटॉमिक के लिए डिग्री ऑफ फ्रीडम क्या होगा, फाइव होगा। तो फिजिक्स में बच्चों ये आपको पढ़ना है, लेकिन chemistry में भी आपको मैं बता दे रहा हूँ। देखिए अगर हमें गामा निकालना है डाई एटॉमिक के लिए तो मैं करूँगा one by two by four कर दूंगा, one two by di atomic अगर है बच्चों, सॉरी ये फोर नहीं फाइव है, ये फाइव है, ये सिक्स है, थ्री फाइव सिक्स है, three five six, three five six. तो क्या करेंगे बच्चों, टू बाई फाइव कर देंगे। तो जब इसको सॉल्व करेंगे तो सेवन बाई फाइव और इसको और सिंप्लीफाई करेंगे तो वन बाई फोर सिक्स आ जाएगा। बात समझ में आया? अब ऐसे ही गामा हमें बताना है ट्राई एटॉमिक के लिए, ट्राई एटॉमिक के लिए तो one by two by tri के लिए क्या करेंगे, six, two by six equal to solve करोगे बच्चों तो हो जाएगा इसका वैल्यू वन पॉइंट थ्री थ्री। तो अब ये ध्यान देना, गामा मोनो अगर मोनो के लिए है तो वन पॉइंट सिक्स सिक्स, अगर डाई के लिए गामा की बात करें वन पॉइंट फोर सिक्स है, और ट्राई के लिए गामा की अगर हम बात करेंगे तो क्या होगा, गामा मतलब एटॉमिसिटी और एफ मतलब डिग्री ऑफ फ्रीडम। फिजिक्स में भी। पूजा मिश्रा गुड डीड। चलिए ठीक है, आगे बढ़ते हैं। आकाश, समझ में आ रहा सबको? चलिए आगे बढ़ते हैं। ट्राई, अगर गामा ट्राई एटॉमिक के लिए बात करेंगे तो 1.33, अगर गामा डायटॉमिक के लिए बात करेंगे 1.46 और गामा मोनोएटॉमिक के लिए बात करेंगे तो 1.66 है। गामा क्या है, एटॉमिसिटी, एफ क्या है, डिग्री ऑफ फ्रीडम। तो ये इंफॉर्मेशन फिजिक्स से रिलेटेड है, आपको पता होना चाहिए बच्चों। इस पर मैं न्यूमेरिकल करता हूँ, देखिए किस टाइप का न्यूमेरिकल यहाँ से आता है। तो न्यूमेरिकल हमारे सामने है, देखते हैं कितने लोग इस न्यूमेरिकल को कर पाते हैं। क्या न्यूमेरिकल है बच्चों, the vapour, the vapour density, BD मतलब vapour density of gas, vapour density of gas is found, vapour density of gas is found, is found to be, is found to be, to be nine. Vapour density कितना पाया गया, नाइन। इफ है, if gamma for a gas, gamma for a gas is one point four zero, gamma कितना है one point four zero, one point four मान लेते हैं अप्रॉक्सीमेट, तो वन पॉइंट फोर अगर आए अप्रॉक्सीमेट इसका मतलब डाई एटॉमिक है, वन पॉइंट फोर जीरो या वन पॉइंट फोर दिया approximate. Then, then atomic weight for, for the gas, atomic weight for the gas is, first option बच्चों दे दिया है सिक्स, सेकंड ऑप्शन दे दिया है नाइन, थर्ड ऑप्शन दे दिया है ट्वेल्व एंड फोर्थ ऑप्शन दे दिया है एटीन। अब बताइए, कह रहा है vapour density of gas is found to be nine, vapour density gas का नाइन है। इफ गामा दे दिया है कितना वन पॉइंट फोर, गामा भी जो मैं कैलकुलेट कर रहा तो, कर रहा था तो वन पॉइंट फोर अप्रोक्सीमेट किसके बराबर है, देखिए वन पॉइंट फोर अप्रोक्सीमेट किसके बराबर है, गामा डायटॉमिक यानी एटॉमिसिटी ए इक्वल टू हो जाएगा टू, वन पॉइंट फोर सिक्स अगर है या फोर जीरो अप्रोक्सीमेट है तो क्या हो जाएगा बताइए, डाई एटॉमिक हो जाएगा। एटॉमिसिटी कितना हो जाएगा? टू हो जाएगा। तो चलो सॉल्व कर लेते हैं बच्चा लोग, इसको सॉल्व करोगे तो बताओ वेपर डेंसिटी दिया है बच्चों, तो molecular weight equal to two into vapour density होता है, तो रख दो two into eighteen, sorry two into nine दिया है, इक्वल टू हो जाएगा एटीन। क्लियर हुआ? चलो एटॉमिक वेट बता दो कितना होगा। वेट, एटॉमिक वेट अगर देखा जाए तो क्या होगा? Atomic weight equal to molecular weight, अभी स्टार्टिंग में फार्मूला बताए थे डिवाइड बाय एटॉमिसिटी, एटॉमिसिटी यही तो फार्मूला था। मॉलिक्यूलर वेट मतलब यम, एटॉमिसिटी मतलब ए मान लेते हैं, इक्वल टू मॉलिक्यूलर वेट अभी कितना निकाले 18, तो 18 और एटॉमिसिटी कितना आएगा दो। क्यों दो आएगा? क्योंकि गामा इक्वल टू 1.4 अप्रोक्सीमेट दिया, तो ए मतलब एटॉमिसिटी हो जाएगा टू, तो रख दो टू, तो इक्वल टू कितना नाइन। तो यही हमारा एटॉमिक वेट, एलिमेंट का एटॉमिक वेट कितना आ जाएगा नाइन। बात समझ में आया बच्चों? तो आंसर बी इज करेक्ट। तो उम्मीद करते हैं बच्चों आपको समझ में आया होगा, और इसको हम लोग फिर कंटिन्यू करेंगे कल। अभी हमें टेन ओ क्लाक पर ट्वेल्थ का बैच लेना है, लाइव क्लास लेना है ट्वेल्थ का, तो अब आज हम इसी पर समाप्त करते हैं। कल फिर हम मिलेंगे नए कॉन्सेप्ट के साथ, और कल मैं आपको बताऊंगा इक्विवेलेंट वेट और फिर मोल कॉन्सेप्ट आपको समझाएंगे। ठीक है बच्चों, ओके, थैंक यू।